हेलो फ्रेंड स्वागा थे आपका प्रेंक ट्रेशन ऑफिचल में आज हम यह चैनल लड्डू गुपाल की पिकॉक यह पिकॉक वाली ड्रेस बनाएंगे और यह इसकी पगड़ी बनाएंगे यह देखने में कुछ इस तरीके से देखेगी यह बहुत ही आसान तरीके से अगर आपको जानना है कैसे बनी तो मेरी वीडियो को अंतक देखें अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेट करें चलिए ड्रेस बनाना स्टार्ट करते हैं ड्रेस बनाने के लिए पह यानिन पिकऊक पैदर बनाना शीखेंगे आप यह बयुकलर पाट पहले ही यह ब्लुकलर कर पहले कि नॉट लगा लिए आप यहाँ पर चाट थैन बनाएंगे वन तू किनल फॉर ली निन मुह मारी फरस्ट पाटे जिए घ्माट करिंगे अब यहाँ पर दो चेन बनाएंगे अब हमारा जो यह सरकल है बीच में इसमें हम 10 टाइम हाफ डवल क्रोश्य बनाएंगे यह हमने दो बार बना लिया है आप डवल क्रोश्य बनाने के लिए पहले हम बूल को इस तरह से खुमाएंगे इस तरी किसले जाकर हमारे तीन हो गए अब तीन का एक कड़ देंगे ऐसे हमने यह चार बार बना लिये हैं यहाँ पर हम छै बार और बना लेंगे टोटल टैन टाइम हम यहाँ बना लेंगे हमें लिए का इंट है कि देखने में हुमारा कुछ इस तरी के से देखेगा अब हम यहां पर यह लायकर बहुले इसी पर यहाँ पर इस तरी के से नट लगा लेंगे यह नोट लगा करके हम जहां से हमने स्टार्टिंग की थी महीं पर सेकंड पर चिन में ले जा करके इस तरीके से एक सिंगल क्रोश्य बना लेंगे पर इसके नेक्स्ट बारे स्टिच में पर इसे एक बार सिंगल क्रोश्य बनाएंगे और जितने भी इस चित दिख रहे हैं सब में एक एक बार सिंगल क्रोश्य बना लेंगे इस तरीके से यह हमने सम्में एक बार सिंगल क्रोश्य बना लिया है अब हम यहाँ पर फाइव टाइम इस तरीके से खीचेंगे यहाँ पर हम पाच बार डबल क्रोश्य बना लेंगे यह हमारा टू टाइम बन गिया है थ्री टाइम फोर टाइम और यह पाइव टाइम और अब हम यहाँ पर इसे इस वाले स्टिच में रिजा करके से रिपेस्टिच से कनेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर इसे बूल को कट कर लेंगे यह देखने में कुछ इस तरीके से देखेगा अब हम क्रोश्य हुक पर इस तरह से नौट लगा करके जहां पर हमने यहां बर्क स्टार्ट किया था महीं पर ले जाकर के इस तरीके से इस तरीके से एक सिंगल क्रोश्य बना लेंगे और ये बूल निकले हुए हम इसके साथ ही सेट करते जाएंगे, फिर इसके नेक्स्ट वाले में हम यहाँ पर हम दो भार सिंकल क्रोशिय बना लेंगे, इसके नेक्स्ट वाले में हम दो बार हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे इस तरीके से अब जो इसका नेक्स वाले स्टिच है उसमें हम दो बार डबल क्रोशे बना लेंगे फिर उसके नेक्स वाले में हम फिर से दो बार डबल क्रोशे बना लेंगे यह हमारा 1, 2, 3, 4, 4 टाइम हो गया, पाइब बाले में हम इस तरीखे से ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे दो बार ट्रिपल क्रोशिया के लिए हम इससे हम इस तरीखे से इससे गमालेंगे इस तरीखे से दो बार इसे राउंड लेकर इसमें डालकर अब हमारे यह पूर हो गया, पूर का फिरीखा 2, 2, 1, इस तरीखे से मारा ट्रिपल क्रोशिया बन जाएगा, अब हम एक चेंड लेंगे और फिर इस वाले स्टिश में दो बार ट्रिपल क्रोशिया फिर इससे बना पीसटरीक से और अब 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 यजरह हमने पहले सिंगल क्रोश्यय बनाया था पर हम दूप सीटिश में डबल क्रोश्य बनाना है दू दूबार पूellow अब ऑसटरीक से अब नेक्स्ट बारे स्टिच में हम दो बार हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे उससे नेक्स्ट बारे में हम दो बार सिंगल क्रोशे बनाएंगे और हुमारी जितनी भी स्टिच है सम में हम एक एक बार सिंगल क्रोशे बनाएंगे इस तरीके से यहाँ पर इसे कट कटेंगे यह देखने में कुछ इस तरीके से देखेगा यहाँ पर हमने यह सब छोड़ सोड़े फैदर बना लिए है और एक हमने यह बड़ा फैदर बनाया है इसके लिए पैटर्न सेम रहेगा बस यहाँ पर हमने हाफ डबल क्रोशिय बनाएते तो यहाँ पर हम डबल क्रोशिय बनाएंगे यहाँ हमने टेट टाइम बनाएते तो यहाँ टोड़ टाइम बनाएंगे और यहां पर six बार double crochet बनाएंगे और फिर हम यहां पर दो बार single crochet फिर half double crochet फिर तीन बार double crochet फिर उसके next वारे में triple crochet तीन बार उसके नेक्स्ट वारे में यह तीन बार फिर हमें चार बार क्रोशय को घोगे वूल को घुमाना है वह जोगेां पर फिर यह 5 बार घुमा करके तब यह बना यहा है हमारा बागी पैटर्न सब सीम रहेगा और हम फिर यह चोटी पैदर के तरह यह बड़ा पैदर बना लेना है अब हम यहां पर पिकोग बनाएंगे पिकोग बनाने के लिए हम पहले इस तरही किसे नौट लगा करके यहां पर 40 चेन बना लेंगे 1,2,3,4,5 ऐसी 40 चेन बना लेंगे हमने यहां पर 39 चेन बना लिए हैं अब यहां पर 3 चेन बना कर यह 3 चेन इसकीप करके जो 4 वारे चेन है उसमें लेजा करके इस तरीकी से एक डबल क्रोशे बना लेंगे, अब हमारी यह दू डबल क्रोशे काउंट होंगे, इसके नेक्स्ट वारे चेन में हम फिर से एक बार डबल क्रोशे बना लेंगे, उसके नेक्स्ट वारे चेन में फिर से हम एक बार डबल क्रोशे बना आज ए एक इससंगे हर एक ४ार डबल क्रोशिय बंदाले लिए अब गटकर लेंगे एर जो हमारी बूल है इसे हम इसके अंदर एड़र करने एक माद कोếnदर दीखिए की अब हम इसको क कि इस तरही कि से यहां पर इस तरी की सप्ड़िए पूर करके इस ररीक से यहां से यहां पर शिरू लिए कि कि इस तरीके से कि चिल्ले के लिए हम सोई में बूर डाल कर अच्छी तरीके से पीछे से स्टार्ट करेंगे और चोड़े चोड़े चिस लगाएंगे ताकि यह देखने में हमारा अजीब न देखे इसे पूरा यहां पर इस तरीके से चिल्लेंगे लिए हम नहीं यहां पर इस तरीके से अब में जमों अरा बड़ा वाला फैदर था इसे हम यहां पर इस तरीके से है इस तरीके से यहां पर चिल्लेंगे कि एसे में इधर से सिलनाय स्टार्ट करेंगे और इस चरीक यह इसके थोड़ा ओपर-ओपर कि इस तरीके से पूरा शिट लेंगे हम नहीं यहां पर इस तरीके से शिट लिया है और हम यहां पर इसकी चोज बनाएंगे चोज बनाने के लिए हम यह रैड कलर का वोल सोई में डालेंगे और यहां पर अपने वोल को इस तरीके से डाल कर है है और यह कि इस तरीके से बना लेंगे अब हम फिर से इसे इधरी डाल कर थोड़ा सा लंबा धागा लेंगे इस तरीके से और फिर इधर से ले जाकर के जर तक हम बना देंगे फिर हम बीच में से निकाल कर अपनी चोच के यह जो है चोच इसकी बुल के बीच में डाल कर इस तरीके से निकाल देंगे यह इस तरीके से मोर की चोच बन जाएगी और अब हम इसे यहां पर इस तरीके से नोट लगा कर यहां पर इसे कट कर लेंगे यह देख लिए हमारे कुछ इस तरीके से देखेगी और यहां पर मूर की कलंगी बनाएंगे इस तरीके से है कि कट कर लेंगे और अब जो हमारे मोती हैं इसे हम यहां पर एक यहां पर और एक यहां पर इसे सिट लेंगे और यहां पर यह इस तरीके से मोतियों को यहां पर सिट लेंगे कि अब इस तरीके से हम यहां पर यह दो मोतियों को और शिट लेंगे दो रहां है हमने यहां पर इस तरीके सिट लेंगे अब हम यह यह वारा जो पर लेंगे इसे हम यहां पर यहां पर हम इससे की आइस बना देंगे यह यहां पर सिट लेंगे कि अब तरीके से हम यहां पर शोब करणा पसिट लेंगे कि इस तरी किसी हमें से लिया है और हम इसे यह आपर कि नोट लगा कर कट कर टेंगे इस देखने में हमारा कुछ इस तरीके से देखेगा अब हमारी जोई पर्ड है इसे हम यहां पर इस तरीके से कि इस तरीके से यहां पर हम यह सब इसे स्टिच कर टेंगे कि इस तरीके से लगाते हुए इसे यहां पूरा हम यहां पर स्लाई कर लेंगे कि इस तरीके से आप अपने अक्रोडिंग कितने भी लगा सकते हैं इन्हें हम यहां पर इस तरीके से सिलेंगे कि इस तरीके से चोटे चोटे टाके लगा कर कि इस तरीके से सिल्टे जाएंगे हुआ है हुआ है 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 जो हमारा दूसरा पैदर होगा उसे हम यहां पर इस तरीके से सिल्टे लेंगे इस तरीके से यहां यहां पर अइसा हुआ है और इस तरीके से और यह इथर ऐसे यहां पर जिल्टे जाएंगे पर आप कुछ इस तरीके से दिखेगी अब हम यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर जोइंट कर देंगे और इसके नेक्स्ट वारे चोई स्टिच है उसमें एक सिंगर क्रोश्य बना देंगे अब हम यहाँ पर चार चीन बनाएंगे वन टू ठी फोर और जो इसके यह दूर लूप है यह जो हमें दिख रहे हैं सिंगर क्रोश्य आ के इसमें जाकर के इस तरीके से सिर्व पिस्टिच से जोइंट कर देंगे नेक्स्ट वारे सिर्व पिस्टिच से जोइंट करेंगे उससे नेक्स्ट वारे में एक सिंगर क्रोश्य बनाएंगे इस तरीके से पिस्टिच से चार चीन बनाएंगे और जो इस दो लूप दिख रहे हैं हमारे इस बोलते । जाकर के इस से इस तरीके से करेंगे हम इसके नेक्स वारे में हम फिर से सिंगर क्रोश्य बनाएंगे पिर से यहां पर चार चीन बनाएंगे और जो दो लूप दिख रहे हैं हमारे इसमें इस तरीके से टेजा करके यहां जोइन कर लेंगे और फिर से नेक्स में इस तरीके से कनेक्ट कर लेंगे यह देखने में कुछ हमारे इस तरीके से दिखेंगे ऐसे हम यहां सारे में बना लेंगे हमने यहां पर इस तरीके से बना लिया है यह देखने में कुछ हमारी इस तरीके से दिखेगी यह हमने यहां पर सारे में यह कंप्लेट कर लिया है और ऐसे ही हमने यह बाजी उपर बना लिया है और यह हमने यहां पर पेस्टिंग स्टार यहां पर यह हमने चिपका दिया है ह त हम यहां पर इसका ब्रॉटर बनाएंगे, हम बॉल को इंथ बहुनों साथ एंफधर करेंगे देट आप यह एक है सरी कैसरे जीद बना लेंगे here उने के सुछाच कआ उसका मना होएं तरकी से इसरी इस तरा है सरे जोच में पर इसमारी कारुच हरा है सारे जितने पी सब दिख रहे हैं यहां समय हमें एक एक बार सिंगल क्रोशिय बना लेना है यह हमने यहां पर सारे में बॉटर बना दिया है इस तरीके से बॉटर हमारे यहां पर इस तरीके से दिखेगा हमने यहां पर यह ड्रेस कंप्रीड कर लिया है और मैंने यह डूरी बना लिया और यह फ्लॉवर बनाए है अगर आपको जानना है कैसे बने तो आप मेरी हुड़ी और पैंट पारी वीडियो जाकर देख सकते हैं जिसका लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदूंगी यह ठेस देखने में कुछ इस तरीकेश दिखेगी अब हम पगड़ी बनाने स्टार्ट करते हैं पगड़ी बनाने के लिए मैंने यहां पर 55 चेनि बना ली है फिर थ्री चेन एक्स्ट्रा लेकर हम थ्री चेन स्कीप करके फोर्थ वाली चेन में इस तरीक इसे डाल कर यहाँ पर एक डबल क्रोश्य बना लेंगे यह हमारे दो डबल क्रोश्य काउंट होंगे नेक्स्ट वाले चेन में हम फिर से एक बार डबल क्रोश्य बना लेंगे इससे नेक्स्ट वाले में हम फिर से एक बार बनाएंगे ऐसे जितनी भी चेन है सब में एक एक बार डबल क्रोश्य बना लेंगे यह हमने समय एक-बार डबर क्रोशे बना लिया है और यहाँ पर वूल को कट कर लिया है अब जहां से हमने स्टार्ट किया था आँसे हम वूल को जोड़ेंगे इस तरीके से जोइंट करेंगे अब यहाँ पर थिरी चीन बना लेंगे और फिर से हर एक स्टिच में एक बाड अबर क्रोश्य बनाती जाएंगे यह हमने सब में एक बाड अबर क्रोश्य बना लिया है और यहां पर वूल को पड़ कर लिया है अब यहां पर यह बिलू कलर का वूल एड करेंगे यहां पर इसे जॉइंट कर लेंगे इस तरीके से यह अब हम यहां पर दो चेन बनाएंगे अब हम हर एक स्टिच में एक बाड सेंगल क्रोश्य बनाते जाएंगे इस तरीके से इस तरीके से सम्में एक एक बाड सेंगल क्रोश्य बनाते जाएंगे हमने यहां सम्में एक एक बाड सेंगल क्रोश्य बना लिया है और अपने बाड को यहां कट कर लिया है अब इधर से सेंगल क्रोश्य के एक लाइन और बना लेंगे इस तरीके से यहां जॉइंट करेंगे और हरे के स्टिच में इस तरीके से सिंगल क्रोश्य बनाते जाएंगे हमने इस सम्में से एक बाड सेंगल क्रोश्य बना लिया है अब यहां हमारी दू डबल क्रोश्य और दो सिंगल क्रोश्य बन गए अब हम यहां पर बिलोकल रखाब भूल लेंगे और इसमें चार चेन बनाएंगे अब यहां पर चार चेन बनाएंगे और फ़स्ट बारी चेन में लेजा करके इस तरीके से यहां पर इसे सरे पिस्टेश से नेक्ट प्रड लेंगे और यहाँ पर 1, 2, 3, 3 chain बनाएंगे और यहाँ पर अब total 15 बार double crochet बना लेंगे अब हमारी यह दो double crochet बन गए 3, 4, यह 5 हमने यहाँ पर 5 बना लिया है यहाँ पर हम 10 और बना लेंगे यह हमने 15 बार double crochet बना लिया है अब हम यहाँ पर cut कर लेंगे जैसा हमने यह बिलू बनाया है ऐसा हम यहाँ पर यह light बिलू बनाएंगे यहाँ पर हम इस तरीके से लेकर यहाँ चार्जेन बनाएंगे यहाँ पर फिर से तीन चेन बनाएंगे और फिर से यहाँ पर 15 बार double crochet बना लिया है यहाँ पर हम 15 बार double crochet बना लिए हमने यह बनाकर अपना complete कर लिया है अब हम यहाँ पर यह blue color का wool इस तरीके से डालेंगे light blue color का wool और इस तरीके से यहाँ जॉइंट कर लेंगे फिर अपने क्रोश्या को इस तरीके से गुमा कर chain stitch में डालेंगे और इस तरीके से निकाल कर एक single crochet बना देंगे इस तरीके से पहले हम single crochet आगे के तरह बनाते थे अब हम क्रोश्या को पीछे ले कर जाएंगे chain stitch में डाल कर इस तरीके से निकाल कर यहाँ बना लिएंगे इस तरीके से यहाँ पर हम सारे में बनाते जाएंगे और यजिकल cक लिए हम ऑसना कर suitable खरता अजयनिया कर दो कि अ खरता दू ठाएंगे लुएम में निर्में बनाते चक Luther एंगे ले घंगे और भूएम झाल झाल यहां पर कट कर लेंगे यह दिखने में कुछ इस तरीक से दिखेगे ऐसे हम इस पर भी बना लेंगे यह हमने बिलो कलर की बुल से बना लिया है अब हम इसे पगड़ी को इस तरीके से इस तरीके से यहां पर हम जॉइंट करेंगे से इसे सारे को हम सिख लेंगे जया हम इसे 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 तरीके से इसे आपड़ी को हम इसे थापड़ी को में इसे धूझए पर यहां पर इस तरीके से जोइंट कर लेंगे उसके बाद अब हम यह इसे पीछे की तरफ इस तरीके से सीधा सीधा से लेंगे यहां पर इसे हम यहां पर उल्टी तरफ से सीधा सीधा से लेंगे ऐसे उल्टी तरफ से सीधा से लेंगे यहां पर झाल झाल यहां पीछे के तरफ शेल लेंगे अंदर के तरफ से ऐसे उल्टा करके से हम यहां से सिर लेंगे झाल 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 अब हम इसे साइड से लेंगे यहां यहां पर उल्टा करके पीछे के तरफ से ऐसे सिर लेंगे झाल कि अन्यों को चुर्ण कि अच्ट कर दो एक नह कर दो एक अच्ट कर दो भी सिल लेंगे यह हमने सारी सिल लिए है अब हम यहाँ पर इस पूर हम इसे इस तरीकी से इसके उपर लगा देंगे और यह हम लास पर चिपकाएंगे अब हम यहाँ पर इस तरीकी से सिलेंगे इस तरीकी से रखकर यहाँ पर सिल देंगे कि पहले हम यह मूष्पंके सिललेंगे के इस तरीके से हम छोटी छोटी ठाके लगाकर छोड़े छोटे टाके लगाएंगे ताकि यह सपाई से सिले हमारा छोड़े छोटे टाके लगाएंगे यहां पर हम इसे पूरा सिल लेगे जहां जहां हमारा ग्रीन आ रहा है महां हमारा ग्रीन दिखाएंगे इस तरीकिल सिल्कर यहां पार इसे नोट लगा कर कट कर लेंगे यह देखने में कुछ इस तरह से देखेगा अब यहां पर यह बिलू कलर की बूल से सिल्लेंगे जिस कलर की बूल होगी उसी कलर की बूल से हम इसे सिल्लेंगे इसे सिल्लेंगे अब यहां पर इसे यह इसे भी सिर्लेंगे है हमने यह सिर्लिया है यह देखने में कुछ तरह से दिखेगी अब यह पेस्टिंग पर लाम इसे यहां पर इस जो यह लाइनार यह बेलू कल रखी यहां पर चिप का लेंगे यह हमने चिप का लिया है और यह स्टोन हमने इसके उपर चिप का लिया है यह पगड़ी हमारे देखने में कुछ तरह से दिखेगी कैप हमारी बनकर रेडिया वीडियो देखने के लिए यह ट्रेस बनकर रेडिया वीडियो देखने के लिए धन्यवाद झाल झाल